Guys, welcome back to my channel. मैं Chinki Singh और आज मैं आप लोगों से एक।
Guys, welcome back to my channel. आप लोगों का मेरे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। मैं Chinki Singh और आज मैं आप लोगों से एक बहुत ही मतलब महत्वपूर्ण जानकारी देना चाहती हूँ जो कि मैरिड लोगों के लिए बहुत ज़रूरी होता है। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से बता देना चाहती हूँ कि जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं सो प्लीज़ मेरे चैनल से जुड़ जाए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। और ये बहुत दिन से मैं सोच रही थी कि आप लोगों से मैं अपनी जो जानकारी है, मैं अपनी जो जितना भी मैं जानती हूँ आप लोगों से ज़रूर शेयर करूँगी। हो सकता है कि आप लोगों के काम आए। सो, ये जानकारी है बिछुए से, से रिलेटेड, जो पैरों में पहने मेरे पास बिछुए हैं और कितने बिछुए मैं अपने पैरों में पहनती हूँ और कौन से बिछुए पहनने से क्या होता है, मैं सब आ, ये सब चीज़ें आप लोगों के साथ थो इस वीडियो में थोड़ा क्लियर करना चाहती हूँ, क्योंकि बहुत बड़ा मतलब आ, बताना चाहूँगी कि आ, हमेशा पैरों की बिछुआ जो होती है वो चांदी का ही पहने। आ, जैसे गोल्ड पीतल वगैरह का होता है बिछुआ, वैसा बिछुआ नहीं पहनना चाहिए। पीला कलर का कभी भी सोना या सोना नहीं डालते हैं, सोने की चीज़ पैरों में नहीं पहनते हैं, ये तो आप लोगों को पता ही होगा। और जो मैरिड लोग होते हैं ना, उनको ज़रूर बिछुए पहनने चाहिए, भले ही आपके पैरों में पायल हो या ना हो, बट बिछुए आपके पैर में होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप मैरिड हैं तो। कितने लोग इस बात को नहीं मानते हैं, बट मानना चाहिए। इससे दो रीज़न होते हैं, पहनना आपको तो दो बिछुए पहनना चाहिए। एक बोलते हैं कि मायका के लिए होता है और एक ससुराल के लिए होता है। दोनों हम चाहते हैं कि हमारा मायका और ससुराल दोनों फले फूले, तो इसलिए दो बिछुए पहनना ज़रूरी होता है। मेरे ससुराल में भी दो बिछुए मेरी सासू माँ ये सब लोग बोलते हैं, बट यहाँ पे आके मैं थोड़ी सी मुझे अनकंफर्टेबल हो जाती हूँ, तो बट एक तो पहनती ही पहनती हूँ रेगुलर। आप लोगों ने देख आप लोगों ने नोट नहीं किया होगा तो मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ, बट पहनती हूँ ज़रूर। और और इसका कारण ये भी है दो बिछुए पहनने का, और कि जो हम लोगों का जैसे कि पति पत्नी का जो रिश्ता है वो बहुत अच्छा होता है और बहुत ही खुशहाल ज़िंदगी होता है, ये हो गया। और इसके अलावा भी एक और बात है, पति का जो मतलब गरीबी का जो कारण है, इससे भी ये रिलेटेड है बिछुए। तो पैरों में तीन बिछुए नहीं पहन नहीं पहननी चाहिए और हमेशा पाँच पाँचों में पहने या दो पहन सकते हैं। और, और बिच कितना लोग ना है ना कि इसको इग्नोर करते हैं, जैसे कि हमारे माथे पे ये सिंदूर ज़रूरी है ना शादीशुदा होने के बाद में, वैसे ही पैरों में बिछुए होना ज़रूरी है। माता लक्ष्मी का वास होता है इससे और माता लक्ष्मी खुश होती हैं। जैसे पैरों में पायल होना ज़रूरी है, घुंघरू के आवाज़ से माता रानी खुश होती है ना, वैसे ही पैरों के बिछुए ज़रूरी हैं। और इसका एक और कारण है कि जो इस पैरों का जो बंधन होता है ना, जो जैसे कि हम लोग सात बंधन में बंध जाते हैं शादी के बाद में, वैसे ही पैरों में एक बंधन सा बंध जाता होता है। इसको दबाने से जो होता है ना, कोई ग्रह शांत होता है, मतलब घर की जो लक्ष्मी माता होती है वो हमेशा साक्षात रहती हैं, इसका भी मान्यता है, आप लोगों को भी पता होगा।
इतना कुछ डिटेल्स मुझे नहीं पता, लेकिन ये पता है कि पैरों में बिछुआ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बट गोल्ड का नहीं है। और तो चलिए मैं आप लोगों से शेयर करूंगी कि मेरे पास किन किन टाइप के बिछुए हैं, मैं कैसे वियर करती हूँ और कैसे कैसे मेरे पास बिछुए हैं। सो मैं आप लोगों को ज़रूर दिखाऊंगी। सो और एक मैं बात बताना चाहती हूँ, अगर आप बिछुआ नहीं पहनती हैं और आजकल के जो लड़कियाँ हैं वो शायद इग्नोर करती हैं बिछुओं को, तो सो प्लीज़ ऐसा ना करें, बिछुओं को इग्नोर ना करें, बिछिया ज़रूर पहने आप पैर में अगर मैरिड है तो। और अग, अगर आप अनमैरिड हैं तो बिछुआ बिछिया नहीं पहने आप प्लीज़, क्योंकि ये मैरिड लोगों के लिए ही है, इसको अनमैरिड लोग वियर नहीं कर सकते हैं। इसको जैसे हम लोगों की शादी होती है ना, उसी दिन उसी रात को जब सिंदूर हम लोगों का डल जाता है तो सारे मंगलसूत्र के साथ साथ पैरों में बिछिया भी पहना दिए जाते हैं। ये पहले नहीं पहनाए जाते हैं, तो इसलिए कितने लोगों को नहीं पता है, कितने लोग शौक से भी पहन लेती हैं आजकल की लड़कियाँ, इन लोगों को पता नहीं है कि इसकी क्या मान्यता है। सो प्लीज़ ऐसा ना, नहीं करना चाहिए, शादीशुदा और औरतें को ही पहनना चाहिए। सो चलिए मैं स्टार्ट करती हूँ अपनी बिछुआ का जो कलेक्शन है मैं आप लोगों से शेयर करूँगी और कोशिश करूँगी कि जितने वो उतने पहन के दिखा दूँ। और मतलब आप कैसे इजीली पहन सकते हैं, वियर कर सकते हैं। कितने लोगों को बहुत प्रॉब्लम होती है बिछिया पहनने में, और हमेशा बिछिया टाइट ही पहने, कभी भी बिछिया लूज़ नहीं पहनना चाहिए। क्या होता है ना कि वो इस इसका भी बुरा असर पड़ता है पति पे। टाइट लूज बिछिया बिल्कुल भी नहीं पहननी चाहिए, बिल्कुल टाइट सी मतलब दबा रहना चाहिए। ये देख लिए हिल भी नहीं रहा है मेरी बिछिया, सो ऐसा रहना चाहिए। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और मैं आप लोगों से मिलती हूँ अच्छे अच्छे वीडियो, ऐसी भी अच्छे अच्छे वीडियो के लिए आप लोग मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और मैं आप लोगों से मिलती हूँ एक नए जानकारी के साथ और एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, love you.